आप सभी को मेरा नमस्कार नवे रसोई में आपका स्वागत है नवे रसोई में आज आपको मेदा के गुंजा बनाना शिकाती हूं एक कटोरी मैंने मेदा ले लिए और उसके अंदर उसके अकोडिंग गी डाल लिया है अब इसको मिक्स कर लेते हैं मिक्स हो गया है और इसको लड़ू बना के देख लेते हैं क्योंकि यह मोरन तयार हुआ है और नहीं हुआ है देखिए आप बिलकुल तयार हो गया है तोड़ा सा पानी डाल के और इसको गूंद लेते हैं बिलकुल टाइट अब गूंद लिया है बिलकुल टाइट देखिए आप बिलकुल गुंजा के लिए टाइट आटा रखना है इसको हम थोड़ देर के लिए डख के रख देते हैं यह सेट होता है जब तक हम गुंजा का मेटर तयार कर लेते हैं अब गेस पे कडाई चडा लेते हैं और इसके अंदर थोड़ा गीडाल देते हैं अब इसमें ड्राइग फूर्ट डाल के इसको फ्राई कर लेते हैं काजु डाल देते हैं और विदाम डाल देते हैं अब इनको रोष्ट कर लेते हैं पक्के तयार हो गए हैं अब इनको एक पलेट के अंदर निकाल लेते हैं देखे आप बिल्कुल पक्के तयार हो गए हैं अब इसके अंदर थोड़ा गी और बड़ा देते हैं अभी इसके अंदर एक चम्मच सूजी डाल देते हैं बड़ा चम्मच अभी इनको फराई करते हैं सूजी को ज्यादा फराई नहीं करना है थोड़ा कलर चेंज हो जाए उसके बाद सूजी को इकत्ता कर लो आपके पास माओ तो माओ डालो और माओ नाओ तो इसके अंदर मलाई भी डाल सकते हो मलाई से भी बना सकते हो आप मैं तो आज मलाई से बनाऊंगी मलाई डाल देते हैं इसके अंदर मलाई को थोड़े देर चलाते हैं दूद की मलाई है मलाई को और सूजी को मिक्स कर देते हैं कि शूजी और मलाई बिल्कुल मिक्स हो चुकी है अब इसके अंदर नालेर का पाउडर डाल देते हैं इसके अंदर अब इनको अच्छी तरह से मिला देते हैं अब इसके अंदर किस मिस डाल देते हैं अब इनको भी बिल्कुल मिला लेते हैं आप किस मिस खाना चाहो तो डालो या ना खाना चाहो तो इसको मद डालो अब इसके अंदर बिदाम और काजु जो फ्राई करके रखी तो इसको टुकडी करके इसको डाल देते हैं अब इसके अंदर चीनी डालते हैं पिशिवी चीनी भी डाल सकते हो या मोटी चीनी भी डाल सकते हो मैं इसके अंदर मोटी चीनी एड़ कर रही हूं क्योंकि यह टेस्ट के अंदर कुरकरी कुरकरी आए अब चीज नहीं सब चीज मिक्स हो चुकी है यह बिल्कुल तयार हो गया है पेस्ट बनके देखे आप बिल्कुल एकदम शानदार बनके तयार हो गया है जो हमने तक देर पहले आटा लगा करता मेदा का आटा के लोई बना लेते हैं छोट-छोटी अब इसको छोट-छोटी टुक्रो में काट लेते है अ करिको काट लिया है अब इसको गॉल गॉल बना लेते इनके सबी को गोल गोल बना लिया है अब एक करके इनको बनाते हैं एक लोई लेके बनाते हैं आपको बताएंगे बिना साचे से गुंजा कैसे बनाते हैं अब इसके अंदर जो वेटर तयार किया था ना वो डाल लेते हैं अब इनकी थोड़ थोड़ा पानी लगा लेते हैं किनारी पे पानी लगाने से अच्छी तरह से चिपक जाएगा मैं आपको बिना साचे बना के देखाऊंगी गुंजा मैं एक काटे वाली चमच की साहे तरह आपको बताऊंगी काटे वाली चमच ले ली मैंने अब इससे वेस तोड़े तोड़े दबा दो डीजान भी अच्छी बन जाएगी और गुंजे भी अच्छे बन जाएंगे देखें आप कितना श्यानदार गुंजा बन के तयार हुआ है अब ऐसे करके हम सभी को तयार कर लेते हैं को दो तीन गुंजे बना के दिखाती हूँ वाइक कैसे बनता है आप अच्छी तरह से देख लेना पट्राइ करने से विल्गुल सपाई आने लग जाएगी इसके अंदर अच्छा बनके तैयार हुआ है बना के मैंने एक पलेट के अंदर रख लिया है देख लीजे आप कि अब में तेल गरम कर लेती हूं अब हो चुका है अब इसके अंदर गुंजे डाल देती हूं गुम आते हैं इसको तैयार हो गए अब बार निकाल लेती हैं एक पलेट के अंदर देखिए आप गुंजे बन कर तैयार हो गए बिल्कूल अच्छा फलेट हो रहा है मारकेट जैसे गुंजे बन कर गरपे यह तैयार हो गए अब इसके लिए चासनी तैयार करते हैं चासनी तैयार करते हैं इसके लिए चासनी तयार हो गई है उगे इसको बंद कर देते हैं चासनी को थोड़ दे ठंडे होने देते हैं फिर इसके अंदर सभी गुंजे एड़ कर देते हैं चासनी के अंदर डूबो देते हैं इनको सभी को और गुम आते रहेंगे क्योंकि चासनी अच्छी तरह से इनके अंदर चली जाए अब एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं गुंजे बनकर तयार होगे मार्केट जेसे नब्यरसोई में आमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना सस्क्राइब करना और वेल आइकन तो जरूर दबाना और अपने दोस्तों के पास से जरूर करना धन्यवाद झाल करना सस्क्राइब करना सस्क्राइब करना